हेलो बच्चों, आज मैं आपको Class 6 जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी वर्कशीट नंबर 4 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास फिफ्टींथ जुलाई। तो आज की वर्कशीट बहुत ही इंटरेस्टिंग वर्कशीट है। आज हम एक गेम खेलने वाले हैं, ठीक है। वैसे तो मैथ्स में बहुत कम गेम्स होते हैं, है ना। चलिए आज बहुत इंटरेस्टिंग गेम हम खेलने वाले हैं जिसमें हमारा माइंड अच्छे से यूज होने वाला है। देखो यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, Put the numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 in the circles so that each straight line of three numbers add up to the same total. आपको यहाँ पर क्या कह रहा है कि आपको यहाँ पर 7 नंबर्स दे रखे हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7। इन नंबर्स को इन सर्कल्स में, जो ये सर्कल आपको यहाँ फिगर में दे रखे हैं, इस तरीके से पुट करो कि जो भी स्ट्रेट लाइन पे सर्कल बन रहे हो ना, उनका सम जो है, हर एक स्ट्रेट लाइन का सम जो है वो सेम हो। जैसे कि एक स्ट्रेट लाइन आप देख रहे हो ये बन रही है, तो इसमें तीन सर्कल है, इन तीनों का जो भी सम आएगा वो। ऐसी एक स्ट्रेट लाइन आपके पास ये बन रही है, इसमें भी तीन सर्कल है, ये वाले तीन, तो इन तीनों का जो सम आएगा वो। ऐसे ही एक स्ट्रेट लाइन आपके पास यहाँ पर बन रही है, इसमें भी तीन सर्कल है, इन तीनों का जो सम आएगा वो, तीनों का सम इक्वल होना चाहिए। अब आपको नंबर यही साथ यूज करने हैं और कोई भी नंबर रिपीट नहीं करना। तो बताओ किस तरीके से फिल करें हम कि जो हमारा सम है वो जो है सेम आ जाए और नंबर भी रिपीट ना हो और हमारे सारे सर्कल्स भी फिल हो जाए, है ना सोचने वाली बात। तो देखो हम पता है क्या करते हैं, चलो अभी इन्हें हटा देते हैं, फिल करते हैं। क्या करते हैं हम, सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर यहाँ पर लिख देते हैं 3, यहाँ पर लिख देते हैं 1 और यहाँ लिख देते हैं 6। तो 3 प्लस 1 4 प्लस 6 कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा 10। अब इसका मतलब इन बाकी दोनों का जो सम आएगा ना वो भी 10 ही आना चाहिए, आना चाहिए नहीं आना चाहिए। अब देखो 1 यहाँ लिखा है तो मैंने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर लिख देती हूँ 5 और यहाँ पर लिख देती हूँ 4। तो 5 प्लस 1 6 प्लस 4 10 हो गया। कौन कौन से नंबर्स यूज हो गए हैं, 1 यूज हो गया है, 3 यूज हो गया है मेरे पास क्योंकि नंबर रिपीट नहीं करने हैं, 4 यूज हो गया है, 5 यूज हो गया है, 6 यूज हो गया है। फाइनली 2 और 7 ही तो बचा, तो यहाँ 7 यहाँ 2 या फिर नीचे 2 ऊपर 7 लिख दो, सम तो आपका 10 ही आ रहा है। 7 प्लस 1 8 प्लस 2 10 आया नहीं। तो ये ऐसे सोच के करना है। तो आपको कॉपी में ये फिगर ऐसे ही ड्रॉ करनी है, उसके बाद इन नंबर्स को आपको क्या करना है, सर्कल में पुट करना है। क्लियर था ना इंटरेस्टिंग। चलिए एक और है इंटरेस्टिंग, यहाँ पर देखते हैं, लेट्स प्ले विद बैलून्स। चलो बैलून्स के साथ गेम खेलते हैं। क्या गेम दे रखा है हमारे को, यहाँ आपसे कह रहा है if a number in one of the balloons is included in the answer to the three problems below then that balloon will fly away. कह रहा है कि इनमें जो ये बैलून्स बने हुए हैं और यहाँ पर आपको ये तीन प्रॉब्लम्स दे रखे हैं, इन तीन प्रॉब्लम्स के जो भी आंसर होंगे, जो भी आंसर में जो भी नंबर आएँगे उस नंबर का बैलून उड़ जाएगा। ठीक है, फिर कोई ना कोई बैलून तो बचेगा ही, तो जो सा बैलून बचेगा इन तीनों प्रॉब्लम को सॉल्व करने के बाद वो ही बैलून का नंबर आपको यहाँ बताना है, विच बैलून इज लेफ्ट। ठीक है, देखो फर्स्ट प्रॉब्लम है balloon with multiple of nine. सबसे पहली बात मल्टीपल क्या होता है? मल्टीपल मतलब है नाइन की टेबल में जो जो नंबर इस बैलून में दिख रहे हैं लिखे वो वो सारे लिख दो। मल्टीपल्स का मतलब ही यही होता है उस नंबर की टेबल। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो एटीन उड़ जाएगा ये वाला बैलून, तो क्रॉस लगा देते हैं। तो एटीन है इसका मल्टीपल। और कौन सा कोई सा मल्टीपल आपको दिख रहा है? फोर्टी फाइव भी आता है, सिक्सटी थ्री भी आता है, फिफ्टी फोर भी आता है, लिखते रहते हैं। और कोई नंबर नाइन्टी नाइन भी आता है नाइन की टेबल में। और कोई नंबर? बस यही नंबर आते हैं। चलिए फर्स्ट वाला हो गया। Square number balloon. Square number क्या होते हैं? स्क्वायर नंबर होते हैं जैसे टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, सेम सेम नंबर्स को मल्टीप्लाई करना, फोर फोर जा सिक्सटीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, इन्हें बोलते हैं स्क्वायर नंबर, जो सेम सेम नंबर्स को मल्टीप्लाई करके आता है। आगे जब आप सेवन्थ एट्थ क्लास में जाओगे तो इनके बारे में, इन स्क्वायर नंबर्स पे पूरे चैप्टर्स हैं, वहाँ आप इसे डीपली पढ़ोगे इस चैप्टर को। ठीक है, फिलहाल देखते हैं। चलो, तो फोर मिल गया मुझे एक, लिख दिया मैंने फोर यहाँ पर। और कोई सा है? नाइन दिख रहा है कहीं? नहीं। सिक्सटीन दिख रहा है तो सिक्सटीन लिख दिया एक मैंने। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव भी मिल गया, चलो ये बैलून भी उड़ जाएगा। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स नहीं है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन भी नहीं है, एट एट जा सिक्सटी फोर मिल गया तो ये वाला बैलून भी उड़ जाएगा। ठीक है, और कोई दिख रहा है? बस और कोई नहीं दिख रहा, छोड़ दो। नाइन नाइन जा एटी वन होता है, वो नहीं है इसमें। ठीक है, नेक्स्ट है prime number balloon. Prime number वो नंबर्स होते हैं जो सिर्फ अपनी ही टेबल में आते हैं और किसी टेबल में नहीं आते, वन को छोड़ के, क्योंकि वन की टेबल में तो सारे ही नंबर आते हैं। ठीक है, तो प्राइम नंबर देखें, देखो थ्री प्राइम नंबर है क्योंकि वो सिर्फ अपनी टेबल में आता है तो ये बैलून भी उड़ जाएगा। थर्टीन प्राइम नंबर है क्योंकि वो सिर्फ अपनी टेबल में आता है और किसी में नहीं आता। ट्वेंटी सिक्स ये प्राइम नंबर नहीं है, क्यों? क्योंकि ये टू की टेबल में भी आता है, थर्टीन की टेबल में भी आता है, अपनी टेबल में भी आता है, तो ये तो प्राइम नंबर नहीं हुआ, तो ये बैलून तो नहीं उड़ेगा, है ना, इसको यहीं छोड़ दो फिर आप। सेवन प्राइम नंबर है, अपनी ही टेबल में आता है और वन की में, तो ये उड़ जाएगा ये वाला बैलून। सेवनटीन प्राइम नंबर है, अपनी और वन की टेबल में ही आता है। सारे बैलून उड़ गए, सिर्फ एक बैलून बचा और वही बैलून तो मुझे चाहिए था, वही नंबर चाहिए था ना, इसी के लिए तो हमने ये तीनों प्रॉब्लम सॉल्व किए कि कौन सा बैलून बचेगा। तो कौन से नंबर का बैलून बचा? ट्वेंटी सिक्स नंबर का बैलून बचा। तो which balloon is left? Twenty six number balloon is left. तो आप ये लिख दोगे लास्ट में। तो कॉपी में आपको ऐसे ये बैलून्स बनाने हैं, ये क्वेश्चन लिखने हैं, उसके बाद इनके आगे के आंसर्स लिखने हैं क्वेश्चन के। अब विच बैलून इज लेफ्ट में twenty six number balloon is left ये लिखना है। तीन इंटरेस्टिंग वर्कशीट आज की, ठीक है। अब एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको दूं, मैंने आज आपको दो टॉपिक समझाए, स्क्वायर नंबर और प्राइम नंबर, है ना। एक छोटा सा क्वेश्चन है यहाँ पर, तो आप मुझे बताइएगा कि जो नाइन है वो प्राइम नंबर है या नहीं है। यस या नो में आंसर देना है कि प्राइम नंबर ये है या नहीं है। प्राइम नंबर वो होते हैं जो सिर्फ अपनी टेबल में और वन की टेबल में आते हैं, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि नाइन प्राइम नंबर है या नहीं है। इसी के साथ वर्कशीट कंप्लीट होती है। इंटरेस्टिंग वर्कशीट थी वर्कशीट नंबर फोर। अब वर्कशीट नंबर फाइव जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.